नमस्कार साथियों, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। जो अभी आप लोग देख रहे होंगे न्यूज़ में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। जो चक्रवात ताउते हैं, साइक्लोन ताउते, वो क्यों इम्पोर्टेंट है, इसको हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे कि चक्रवात आते क्यों हैं, हमेशा बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में ही क्यों आते हैं, कौन से ऐसे चक्रवात हैं जिनसे ज़्यादा नुकसान होता है, ज़्यादा बड़े हादसे होते हैं, और चक्रवात बनते क्यों हैं, इनकी विशेषता क्या है, बनने का कारण क्या है, और इनके ज्योग्राफिकल नेम क्या है, और जो ये नेम इनके दिए जाते हैं, ठीक है, तो उन नेम दिए जाने का आधार क्या है और क्यों इनके नाम थोड़े अटपटे होते हैं। तो इस वीडियो में पूरा जानेंगे, फटाफट मैं पाँच मिनट में से कंक्लूड करूँगा। तो सबसे पहले ताउतों को देखेंगे तो अभी ये हाल ही में आप लोग देख रहे होंगे इसका जो प्रभाव है वो तटीय जो प्रदेश है अरब सागर के, क्योंकि ये अरब सागर में आया है, ठीक है ना। तो जो भी आपके इसमें अगर राज्यों की बात करें, कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र और गुजरात का जो तटीय क्षेत्र है वो इससे काफ़ी प्रभावित हुआ है। और ये ट्रॉपिकल साइक्लोन है, ठीक है ना। इसका जो नाम है वो म्यांमार द्वारा रखा गया है, जो वर्मी भाषा में गेको इसको बोलते हैं, और गेको का अर्थ होता है शोर करने वाली छिपकली, ठीक है ना। ताउते की उत्पत्ति मैं आप लोगों को बता चुका हूँ अरब सागर में। भारत की जो सेफ है वो इस तरह से है, आप लोग देखेंगे नीचे से, तो भारत तीन साइड से जो है जल से घिरा हुआ है। यहाँ पर है बे ऑफ बंगाल और यहाँ पर है अरब सागर, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर ये वाला जो साइक्लोन है वो इधर से आके इधर से एंट्री इसने करी है। बाकी जो मोस्टली जो आते हैं वो सारे इस इधर से आते हैं जो बे ऑफ बंगाल में थे, ठीक है ना। अब इसके बाद एग्जाम्पल भी देखेंगे कौन कौन से पीछे आ चुके हैं या आपको अपकमिंग कौन कौन से आने वाले हैं। अब जैसे इसमें प्रभावित राज्य गुजरात, केरल, कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, ये सभी वो राज्य हैं जो तटीय राज्य हैं पश्चिमी तट के, ठीक है, ये याद रखेंगे। और इसे जो है अधिक गंभीर चक्रवाती तूफान की श्रेणी में रखा गया है और इसकी स्पीड जो है वो 46 से 43 तक की बताई जा रही है, ठीक है, जो काफ़ी डेंजरस है। इसके बाद चक्रवात क्या होते हैं, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है, असल में महासागरों में उत्पन्न होते हैं जो गर्म ट्रॉपिकल जोन होते हैं उनमें, और इनकी जो सेफ होती है वो गोलाकार होती है। और इसमें इनकी जो विशेषताएं होती हैं वो क्या है, ये कम वायुमंडलीय दाब इनमें होता है, तेज़ हवाएं चलती हैं और भारी बारिश होती है, ठीक है ना, ये याद रखेंगे। ये मैंने इसलिए बहुत ही सेलेक्टेड और पॉइंट्स में बनाया है। आप लोग यूपी जुडिशरी मेंस के लिए या फिर बिहार सिविल जज मेंस या Bihar apo mains के लिए जीके जीएस की तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ, तो आप हमारे ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर पर आप क्वेरी ले सकते हैं। इस तरह का ही कंटेंट मैं मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से लिख के अपने ग्रुप्स में देता हूँ, साथ में जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ लेक्चर्स भी देता हूँ और test series भी इसी में इंक्लूड है मेंस पेपर के लिए।
अब ये क्या है कि ये उत्तरी गोलार्ध में अगर बात करें, क्योंकि पृथ्वी दो है, आप लोग देखेंगे तो दो गोलार्ध में है, और जो साउथ ग्लो अगर हम बात करें उत्तरी गोलार्ध की तो एंटी क्लॉकवाइज यहाँ पर होते हैं, और दक्षिणी गोलार्ध में जो होते हैं वो क्लॉकवाइज इनकी जो है दिशा होती है। ये प्री में क्वेश्चंस बनते हैं, इसलिए मैंने इस तरह से लिख दिया। चक्रवात बनने के जो कारण है वो है तापमान का अधिक होना, क्योंकि पिछले 35 सालों में जो है तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ चुका है। अमूमन ये 27 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर के ऊपर जो है चक्रवात बनने स्टार्ट हो जाते हैं। कोरियोलिस फोर्स की वजह से भी इसका चक्रवात बनता है, पृथ्वी की घूर्णन के वजह से, ये भी याद रखेंगे। हवा की गति में बदलाव अगर आनन फानन हो रहा है तो भी चक्रवात बनते हैं। और यदि समुद्र की जो प्लेट्स हैं, समुद्र तल प्रणाली, समुद्र के जो तल है उसकी प्रणाली में कोई विचलन हो रहा है, डाइवर्जेंस हो रहा है, तब भी चक्रवात बनते हैं। तो ये चक्रवात बनने के जो हैं वो रीजन है। असल में साइक्लोन तो इंग्लिश का वर्ड है, लेकिन भारत और अरब सागर और हिंद महासागर में जो बनने वाले साइक्लोन हैं उन्हें जो है ज़्यादातर चक्रवात ही बोलते हैं। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं जो चक्रवात हैं इनके नाम जो हैं वो कैसे और क्यों तैयार किए जाते हैं, कैसे तय किए जाते हैं। तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है जिसे डब्ल्यू एम ओ बोला जाता है, इसके अंदर सभी समस्त देश जो हैं वो लिस्टेड हैं। अब जो ऐसे देश लिस्टेड हैं जो समुद्र के किनारे से लगे हुए हैं, समुद्रों और महासागरों से लगे हुए हैं, तो अरब सागर और हिंद महासागर से तेरह देश जो हैं लगे हैं, और इन तेरह देशों के जो नाम हैं उन तेरह देशों के को अधिकार है कि वो आने वाले चक्रवातों का अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में नाम दे सकते हैं अपने अपने समय पर, ठीक है ना। तो ये है कुछ चक्रवात हैं जैसे जिन्हें नाम जानते, जैसे हिंद महासागर में इस तरह के साइक्लोन आते हैं उन्हें चक्रवात बोले जाते हैं। और चक्रवात एक ज्योग्राफिकल वर्ड है, लेकिन नाम अगर इसका दिया जाता है तो किसी अन्य देश के द्वारा दिया जाता है। पूर्वी प्रशांत महासागर में हरिकेन बोलते हैं, ये ज़्यादा कनाडा और अमेरिका के आसपास का क्षेत्र है, अमेरिका वाला। और पश्चिमी अटलांटिक में भी हरिकेन आते हैं, दक्षिणी चीन सागर में टाइफून और ऑस्ट्रेलिया में विली विली आपने पढ़ा ही होगा। असल में जो मैंने आप लोगों को बताया था अभी डब्ल्यू एम ओ और भारत का भी जो मौसम विज्ञान अनुसंधान विभाग है वो भी तो चक्रवात संबंधित चेतावनी जो है वो जारी करता है, जिसे कैटेगराइज किया गया है चार कैटेगरी में, red alert, orange alert, yellow alert और ग्रीन अलर्ट। तो इनकी सभी की अपनी अपनी एक स्टेज होती है, ठीक है, जो जो इसकी स्पीड से ये इनके मानक तैयार किए गए हैं, ठीक है ना। अभी अगर हाल ही की बात करें तो अफवान मई 2020 में बंगाल में आया था, निसर्ग महाराष्ट्र में आया था जून 2020 में, निवार नवंबर 2020 में तमिलनाडु में आया था और वायु 2019 में गुजरात में आया था, ठीक है ना। तो ये आपको इस तरीके से ध्यान रखना है। अभी 26 मई को फिर आ रहा है योसे, तो याद रखेंगे वेस्ट बंगाल में आने वाला है, योसे नाम का एक चक्रवात फिर से आने वाला है। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होगी होंगी कि चक्रवात क्या होता है, कैसे बनता है और क्यों अभी ये न्यूज़ में लेटेस्ट चर्चाओं में है। Thank you.